इस lecture में हम lightning के बारे में discuss करेंगे lightning का मतलब है बिजली का गिरना चमकना जो आकास में बिजली चमकती है गिरती है बादलों से वो क्यों गिरती है उसके region क्या है कारण क्या है और ये incident बिजली गिरने के पिछले कुछ सालों में increase हुए है या decrease हुए हैं ये जानेंगे और सबसे ज़्यादा बिजली कहां पे गिरती है कौन से particular area पे गिरती है और इसमें अर्थ में आने का इसका process क्या है पूरा और बिजली बनने का क्या process है कैसे चमकती है बादलों में बिजली ये सारे answers के जबाब हम इस lecture में जानेंगे तो start करते ह हैं अभी news में क्यों है recently news में इसलिए है क्योंकि 30 people बिजली गिरने से मर गए हमारी country के कुछ हिस्सों में बिजली गिरने से lightning की वज़े से 30 people were killed इस वज़े से ये news में आया और lightning lightning is the biggest contributor to accidental death due to natural cause जितने भी प्राकृतिक कारणों से accidental मिर्त्यों होती है उनमें सबसे बड़ा ए biggest contributor है lightning बिजली गिरने से बहुत ज़्यादा death होती है मिर्ती होती है तो इसके बारे में पढ़ते हैं कि पहले lightning है क्या देखो lightning क्या है lightning एक very rapid और massive discharge of electricity है यानि कि बहुती बड़े लेवल पे जो electricity का discharge होना atmosphere में उसी को lightning बोलते हैं कैसे होता है पूरा process जानेंगे हम इसमें य natural जो electrical discharge होता है for a very short duration मतलब high voltage में लाखो करोड़ो voltage की light जब बादलों से गिरती है ground पे या within the cloud मतलब cloud के अंदर ही बिजली गिरती है या cloud से ground पे आती है और उसके साथ साथ bright flash होती है बिजली में आपने देखा होगा bright flash कुछ इस तरह से देखो आपने देखा भी होगा इस इस तरह से bright flash आती है मतलब चमकिली light आती है और sound करती है sometimes thunderstorm मतलब बादोलों का गरजना आपको गरजन सुनाई देती है और यह lightning की जो flash है उसके साथ साथ sound भी दिखाई देती है मतलब sound सुनाई देती है और यह चमकन जो चमकती है जो है यह आपको दिखाई देती है तो यह ही है बिजली आप इसको define कैसे करोगे इसी तरह से कि very rapid और massive discharge of electricity in the atmosphere atmosphere में बहुती ज्यादा स्तर पे थोड़े duration के लिए मतलब very short duration time में बहुती कम time में अचानक से बहुती ज्यादा electrical charge discharge हो आसमान से cloud से और अर्थ पे आए किस के साथ साथ bright flash के साथ sound के साथ और कभी कभी thunderstorm यानि कि बादल का गरजना तो उसे क्यों बोलते है lightning या बिजली का चमकना या गरजना यह जो इंटर cloud और इंट्रा cloud lightning होती है यह विजीवल भी होती है लेकिन harmless होती है इंटर cloud का मतलब है आप सब को पता है आसमान में बादल बन रहे हैं तो बादल के अंदर जो बिजली गिर रही है यहां से बादल से यानि एक बादल से दूसरे बादल पर बिजली गिरेगी तो यह क्या है विजीवल हमें दिखाई देती है लेकिन यह harmless होती है इससे कोई नुकसान नहीं होता क्योंकि अर्थ पर नहीं आ रही भाई साब यह बिजली ऊपर यह है आसमान में और जो इंट्रा cloud होती है इंट्रा cloud का मतलब है विदिन दा सेम cloud इंट्रा क्लाउड का क्या मतलब है एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड पर बिजली गिर रही है और इंट्रा क्लाउड का क्या है विदिन दा क्लाउड एक ही क्लाउड के अंदर जो बिजली गिर रही है चमक रही है वो बिजली हमें दिखाई देती है और लेकिन हमारे लिए कोई नुकस का मतलब है बादलों में बिजली के गिरने से हुई death मिर्थ्यू तो इसकी वज़े से मिर्थ्यू हो जाती है लोगों की जब आदमी पर या किसी बिल्डिंग पर गिरती है तो बिल्डिंग को भी damage कर देती है यह तो यह कुछ उपाय किये जाते हैं बिल्डिंग को बचाने के लिए अर्थिंग की जाती है वो भी समझेंगे हम इस लेक्चर में आगे तो अब स्टार्ट करते हैं कि यह प्रॉसस है क्या एक चीज याद लखनी है कि जो घरों में बिजली आती है वो लगों 220 वोल्ट की होती है 220 से 230 वोल्ट की होती है 220 से 230 वोल्ट की और electric current जो उसमें ह आते हैं तो 220 वोल्ट की वोल्ट की वोल्ट की है और current कितना उसमें लगबग 100 से 200 amp का और जो बादलों से बिजली गिर रही है न भाई साब वो लाखो करोडों वोल्ट है और लाखो करोडों ही current है अब सोचो बहुत ही short duration में अगर इतनी current और voltage किसी इंसान के उपर या किसी property या tree के उपर गिर जाए तो उससे कितना नुकसान होगा तो इसलिए damage हो जाता है अब process जानते हैं कि यह बंता कैसे है lightning बंती कैसे है देखो यह बंती इसलिए है जब electrical charge है जो बादलों में बादलों में top layer होती है और bottom layer होती है जैसे मानलो भाई साब यह आस्मान में बाद बादल की यह top layer होगी यह होगी bottom layer इन में क्या है difference होता electrical charge में electrical charge का क्या مतलभ होता है जैसे देखो यहाँ पर मादलो positive charge होगा और यहाँ पर negative charge होगा फिर मानलो positive charge होगा इसकी वजह से यह बिजली बनती है क्योंकि different charge होता है different डिफ्रेंट जगह पर बादलों में, कहीं पर negative charge है, कहीं पर positive, आप सब को पता है negative charge किस पर electron पर होता है negative charge, और current क्या है, current है जो जो आपके घरों में current आ रहा है बिजली में, वो current भी क्या है, flow of, flow of, flow of charge particle, charge particle यह आप कह सकतो electron, electron का ही flow है, electron flow कर रहे हैं, भाई साब, electron बह रहे हैं, आपकी जो wire है, जो घरों में wire है, electron flow कर रहे है, charge particle फ्लो कर रहे है, charge particle, यह electron तब भी निकलते हैं, अगर मानलो आपके घर में कोई लोहे की seat है, कोई लोहे का chair है, कुछ भी है, या कोई भी है, उसमें आप hammer से, हतोड़े से मारोगे, तो इससे electron release होते हैं, electron release होंगे इस चीज टकराती है, friction होता है, घर्शन होता है, तो उससे electron move करते हैं, electron generate हो जाते हैं उससे, तो इसमें कैसे होता है, कि बादलों में, cloud में difference in electrical charge, electrical charge में difference होता है, कहीं पे positive, कहीं पे negative, कहीं पे positive, तो इसकी वज़े से होता क्या है, होता यह है, कि lightning generate होती है, लगबग 10 to 12 km height के cloud बने होते हैं और उनका बेस अर्थ सर्फेस से 1 से 2 km उचाई पे होता है कहने का मतलब यह है यह अपनी अर्थ है और 1 से 2 km उचाई पे यहां से 1 से 2 km उचाई पे यह बादल बने है यह बादल और बादल की उचाई कितनी है यह 10 to 15 मतलब 10 to 12 यह 15 km तक यह बादल उचाई में ह वर्टिकल कलाउड बने हुए अब इसमें होता क्या है अब इसमें होता है कि बाई सब जो टॉप की लेयर होती है टॉप रेंज होती है उसमें टेंपरेचर बहुत कम होता है क्योंकि आपको पता है अर्थ से जब उचाई पे जाते हैं हम एट्मोसफेर पे तो पहले टेंपर आप 15 किलोमेटर तक उस लेयर को बोलते हैं टॉपस्फेयर सारे बादल जो बनते हैं और जिनसे बारिस होती है वो इसी लेयर में होती है इस से उपर होता है आपका स्टेटोस्फेयर स्टेटोस्फेयर उस सका बादल बनने का और गिरने का बिजली गिरने का या आपका बारि टॉप योगा बादलों की टॉप लेर होती है अमाइनस 35 चल्सितस लेके एर में water vapor है, moisture form में, water gaseous form में, gas की form में, जैसे मान लो आप gas, आपके सब के घरों में gas होगी, gas पर पानी रखा आपने, ये मान लो gas चूला है, gas चूले पर आपने ये पैन रखा, मतलब कोई भगो ना रखा, पैन रखा, इसमें पानी गरम कर रहे हो आप, तो जैसे ही यहाँ heat होगा पानी, इसमें भाप उठने लगते हैं, vapor, vapor, वो vapor क्या है, water है moisture form में, gas की form में water है, अगर आप हाथ रखोगे इसको उपर, तो आपका हाथ गिला हो जाएगा, उस भाप से, समझ रहे हो, तो इसे क्या है, जब water vapor उपर जाते हैं, क्योंकि गरम होते हैं वो, heat होती है, तो उपर जाएंगे वो, उपर जाएंगे, उपर जाएंगे तो क्या होगा, उनका condensation होगा, condensation क्या है, जैसे आप, आपके freeze में से कोई bottle बाहर निकाल के रखो, वो क्या होगा, उसके थोड़ी दिर बाद देखोगे, आफ ठंडी बोतल, उसके में बाहर थोड़ी थोड़ी पानी की बूंदे जम जाएंगी, वो कहां से आई हैं, क्योंकि atmosphere में हो, आपके आस पास इसके आस पास वाता वराना, वहाँ air है, air में water है, वो water क्या है, यह गरम form में, यह ठंडा है, यह जब भी यह ठंडी चीज के संपर्क में आएगा, तो यह क्या है, water जो vapor है, water vapor जो air में है, air में water vapor है, यह बदल जाएगा, किस में, liquid में, liquid में, क्योंकि यह पानी की बूदे तरल हो गई, पहले आपको दिखाई नहीं दे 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 थी, air में, air में आपको दिखाई नहीं दे रही थी, क्योंकि gas form में थी, gas form में थी, water firm में, जैसे ठंडी चीज के संपर्क में आई, तो यह ठंडा हो गया, यानि कि जब भी water, क्या है water vapor को ठंडा कोई place मिलेगा, तो वो gases form से liquid में change हो जाएगा, इसी को बोलते हैं, इस क्रिया को, इस process को water vapor से liquid में change होने की क्रिया को क्या बोलते हैं, condensation, और कभी-कभी क्या होता है, माल लो, यहाँ पर जो temperature था, जो आपने बोतल निकाली, उसका temperature माल लो, कि भाइसाब minus, यान माल लो, plus में था कि 2 degree या 3 degree Celsius था, उसका, और इसका water vapor का था, माल लो, 10 degree, या माल लो, 32 degree था, room temperature माल लो, 32 degree Celsius था, तो जैसे यह आएगी संपर्ग में, तो water vapor में change हो जाएगा, लेकिन अगर माल लो, यहाँ surface का, जिस जो ठंडा surface है, उसका 0 degree temperature था, 0 degree या 0 degree से less था, 0 degree या 0 degree से कम था, बराबर था या less था, तो अब क्या होगा, यह क्या ह जाएगा यह, और इसी तरह से जब यह बरफ में change हो जाता है, यह ole बनके बरस जाते हैं, ole, hail storm हो जाता है, hail, hail बोलते हैं, ole को यह बरस जाते हैं, यानि कि 0 degree से नीचे होगा, और जब direct, gas कोई liquid में convert ना होके, direct solid में हो, उस किरिया को वैसे condensation यूज करते हैं, जोग्राफी म जब directly liquid से gas में, मतलब आपका solid से gas में, या gas से solid में direct change हो, क्योंकि यह बरफ बनी है, ice, यह क्या है, भाई सब solid ही तो है, solid ठोस है, और जो water vapor है, वो gas है, और पहले जो water vapor से liquid में हुआ था, वो तरल परदार था, liquid है, पानी, liquid है, पानी की बूंद बनी, तो liquid में change होगा, तो cond condensation, और geography में, बरफ में change होगा, उसे भी condensation word यूज करते हैं, अगर अब particularly science में जाओ, तो water vapor से जो ठोस में, liquid में change होगा, मतलब ठोस में, sorry, ठोस में, या निकि solid में change होगा, water vapor से solid में change होगा, और solid से water vapor में, gas में change होगा, तो उसके लिए sublimation word यूज करते हैं, समझ गे, त temperature decrease हो रहा, ठंडे, जो ठंडा यहाँ पर place है, उसके संपर्क में आ रहा है, इसके विजए से क्या हो रहा है, अब जैसे ही क्या है, जैसे भाई साब मान लो, यह change हुआ, यह change हुआ, किस में, change हुआ था, water vapor से liquid में change हुआ था, अब water vapor से liquid में, जब change हुआ था, तो यह water vapor में gases form में था, अब liquid में change होने वाला था, यह जो ठंडी चीज के संपर्क में आगा, ठंडे place में, जैसे भाई साब, यहाँ से air move कर रही है, आसमान में उपर, air move कर रही है, अब water vapor क्या है, इतना ठंडा हो गया, अब यहाँ से liquid में change हो गया, अब जिस temperature पे यह water vapor से liquid में change हुआ है, उस temperature को, जिस temperature पे हुआ हमानलो, 2 degree temperature पे, 3 degree पे, 4 degree पे change हुआ है, उस temperature को बोलते है, dew point, यह याद रखना, dew point, उसको क्या बोलते है, dew point बोलते है, dew point, तो यह अब जब change हुआ, क्योंकि water vapor था जबी, इसके पास heat थी, भई heat रहेगी, उसमा रहेगी, गर्मी रहेगी, पानी में change हो गए, क्योंकि पानी तो ठंडा है, गैस से, पानी तो ठंडा है, उसका temperature का में, तो यह heat release हुई, इस heat को बोलते है, latent heat, latent का मतलब वैसे होता, छुपा हुआ, hidden, तो यह latent heat release हुई, अब यह latent heat जो release हुई है, इसकी वज़े से क्या होता, भाई साब, यह heat generate होती है इसकी वज़े से दुबारा water molecules को heat मिलती है, फिर वो water vapor जो आसपास है, water vapor फिर उपर चला जाता है, फिर change होता है, ऐसे यह किरिया चलती रहती है, बहुत बड़े बादल बन जाते हैं, बादल बन जाते हैं, और अगर zero degrees temperature कम होता है, तो direct water vapor किसमें change होते हैं, ice crystal में, और ice crystal फिर उपर mass gather करते हैं, और उपर move करते हैं, और जब ज़्यादा भारी हो जाते हैं, तो वो ice crystal क्या है, ओले बनके नीचे आने गिर ले ले नगते हैं, और जो, मानलो, ice crystal या water vapor कुछ उपर जा रहे होते हैं, कुछ नीचे जा रहे होते हैं, तो इसकी वज़े से क्या है, घर ice crystal है, वो upward move करेंगे, और जो larger है, जो बड़े ice crystal है, वो नीचे आएंगे, क्योंकि भारी हो जाएंगे, उन्हें अर्थ की gravity खीचेगी, gravity से प्यार करते हैं, वाई साब, अर्थ की gravity है, अर्थ की हमारी जो गृत्वा घर्सन बहल है, वो नीचे खीचता है, आर चीज को, तो जब electricity आपके घर में आ रही होती है, उसमें जो sparking होती है, जैसे मालो दो तार है, negative और positive तार, उनको आप एक में बिजली है, एक में नहीं है, अर्थ वाला, आप जैसे mobile चार्ज करते हो, आपके mobile के charger में दो देखे होंगे, ऐसी डंडी सी, एक positive होता है, एक negative होता है, अगर उसमें से लगा के आप दो तार निकाल के टकरा दो इने, जैसे आपका switch है घर में, यहां दो ऐसे point होते हैं, अब इसमें क्या है, दो तार लगा हो इने आपस में टकरा दो, तो आपका हो सकता आपको current भी लग जाए, क्योंकि यह दोनों तार जल जाएंगी, spark होगा, बिज और ज्यादा collision होगा, और एक reaction ही बन जाएगी, एक chain बन जाएगी electron release होने की, अब इसकी विज़ से क्या होता है, जो top layer होती है cloud की, वो positive charge हो जाती है, जो battle की top layer है, वो positive charge हो जाता है, और middle layer में negative charge हो जाता है, यह इस तरह से हो जाता है, देखो, यहां पे positive charge मान लो, और यहा यहां पर positive charge है तो ऐसे हो जाता है अब इनसे आगे क्या होता है छोटे ही time में मतलब कुछ समय में little time में huge current generate हो जाता है current लाखो millions में 10 लाख मिलियंस में करोडो millions में एंपियर में temperature मतलब यहां पर temperature भी generate होता हीट भी और current भी generate हो जाता है और यह जो लेयर हैं बादलो की बादलो की परते हैं उनमें current flow करना start हो जाता है चलना start हो जाता है इसकी वजह से जब current flow करता है तो heat generate होगी यह heat generate करेगा उसमा जैसे आपने देखो होगा कभी आप mobile चार्ज लगाते हो घंटा चार्ज लगा आपका mobile जो भटाते हो mobile गरम हो जाता है किसकी वजह से वहाँ पर electron flow कर रहे थे current flow कर रहा था उसमें चार्ज हो रहा था ऐसी तरह से क्या है तो यह heat produce करेगा heat produce करेगा तो क्या होगा जो बादलों के अंदर भी तो air है भाई साब वो भी तो ऊपर जा रही है कुछ नीचे आ रही है उपर जा रही है नीचे जा रही है यह process चल रहा है जो air column है column का मतलब air है यह air मैं मानलो इस एरिया में air है तो ये air column हो गया तो ये air column क्या होगा बादलों के बीच में इनको heat करेगा air column को heat करेगा और ये air column जब heat होगा तो गरम होगा गरम होगा तो क्या होगा ये red दिखाई देगा जैसे बादलों हमें red यह एक्सपेंड करेगा एक्सपेंड का मतलब फैलेगा जैसे यह एक्सपेंड करेगा हीट की वज़े से क्या होगा हीट की वज़े से एयर अपना फैलेगी इधर उदर इधर उदर फैलेगी अब यह बढ़के कितना हो जाएगा जैसे मालों यह एक्सपेंड करेगा एक्सप wave generate करती है, मतलब लहरे इससे तरंगे निकलती है, और जिसकी वज़े से कभी-कभी thunder sound निकलती है गरजने की अवाज, कुछ इस तरह से यह देखो, यह है आपका air column बीच में cloud में air column है और यह आपको दिखाई दे रहा हुआ, expand कर रहा है यह घूम रहा है, और बीच में देखो light generate हो यह, heat generate हो यह, इसकी वज़े से हमें red red सा दिखाई देता है, और heat generate होती है और यह expand करता है अब यह हो गया कैसे heat निकलती है, और कैसे यह lightning बनती है, कैसे यह यहाँ पर गरजन सुनाई देती है क्योंकि column की वज़े से, गरजन कैसे सुनाई देता है क्योंकि जो air column है वो expand करता है, बादलों के अंदर जो air है, वो अचानक से expand करती है मतलब बढ़ती है, increase होती है यह बढ़ने की वज़े से अवाज निकलती है जैसे कभी आपने, क्या है air चलते होँए देखिए, जब हवाज चलती है अवाज आती है, शूंसूं किसी अवाज आती है तो ये क्या है, ये बहुत बड़ी मातरा में air अचानक से, बहुत ही कम टाइम में अचानक से फैलती है, जब फैलेगी पता है good conductor of electricity है good conductor का मतलब है सुचालक और bad conductor होता है कुछालक यानि कि जिस में से जिस instrument में से या किसी metal में से बिजली पास हो जाए current पास हो जाए वो है conductor good conductor और जो bad conductor कौन है जिसमें फास ना कुछ आलक हो गया यानिकी good conductor कौन है good conductor अर्थ यानिकी busy pass हो तक्किती है जैसे आपके घरों में तामे का कोई चीज है यहां से current pass हो जाएगा मान लो बीच में आप यह तार है यहां बीच में बलफ लगा दो जोड के तो जल जाएगा क्योंक प्लास्टिक यह ब्लस्टिक क्या है बेड कंडेक्टर है उससे नहीं होती बिजली पास attack कुचालक है वह हाधर बादल की जो मिडल लेयर है बादल की मिडल लेयर में देखो क्या है नेगिटिव चार्ज है अगर इससे compare करें तो जो अर्थ है वो positively, relatively, positively charge है, मतलब अर्थ में थोड़ा बहुत positive charge है, positive charge है और बादलों में कैसा है negative charge क्योंकि negative charge आ रहा होता है अब negative charge तो भाई साब किसकी तरफ move करेगा, उसे तो चीए positive, negative और positive चीज क्या करती है, attack करती है जैसे मानलो, लड़का लड़की है भाई साब negative लड़की मानलो, positive लड़का मानलो, नहीं आप negative लड़के को मानलो, positive लड़की को मानलो, लड़की बुरा मन जाएंगी, तो गरल मानलो positive है, तो आपस में attack करते हैं, ऐसे क्या चार्ज भी अटेक्ट करते हैं वाईसा वापस में अटेक्ट करते हैं एक दूसरे की तरफ अकरसित होते हैं तो ऐसे क्या है जो नेगिटिव चार्ज अब आदलों में वो अर्थ की तरफ अटेक्ट होगा यानि कि जो बादलों में है 20-25% जो करंगा जाता है अब अर्थ की तरफ जब या फिलो करेगा तो जहाँ पर भी या गिरेगा वहाँ पर life और property को damage कर देगा तो पता चला क्यों आता है अर्थ की तरफ क्योंकि अर्थ positively positively चार्ज है और बादल में negative charge है वो positive की तरफ flow करता है, नीची आता है, इस वज़े से, और जो lightning होती है, जो greater probability होती है, कि वो किस पे गिरती है, raised object पे, मतलब जो उची-उची इमारते building मनी होती है, या उची-उची पेड होते हैं, trees, उन पे जादा गिरती है, इसलिए कहा जाता है, जब बारिस हो, और बिज पे पेड लगा हुआ, tree, अब क्या है, ये भी तो positively चार्ज है, पेड भी, आपका tree भी, और building भी, तो वो जो बिजली किर रही है, वो अर्थ पे क्यों आएगी नीचे, वो से तो shortest distance से ही है, कम distance से ही है, कि मैं कम दूरी में अपने positive जो है, मेरा सजन, उससे जाके मिलनू, सम shortest distance ढूंडेगी न, कि कम समय में मैं इसके जर्ये, building पे जर्ये, अर्थ तक पहुंचाऊंगी, क्योंकि building पर आएगी, building पर गिरेगी, positively चार्ज है, तो इसलिए ये direct, मतलब, diverted हो जाते हैं, building की तरफ, इसकी तरफ, large tree की तरफ, तो अर्थ के गिरने की बजाए, पहले largest, जो बड़ी building की तरफ, क्यों गिरती है, क्योंकि इसे तो shortest distance चाहिए, कम distance चाहिए, इसलिए जो जल्दी समय में positively charge जहाँ पे मिल जाए, उसकी तरफ, अर्थिंग करते हैं, बड़ी-बड़ी building में क्या करते हैं, अर्थिंग क्या करते हैं, कि एक wire लगा देते हैं, metal की उपर, building क जो ऊपर लगा देते हैं, ताकि इसे बोलते हैं, ताकि जैसे light जब गिरे ना, बील्डिंग को नुकसान हम हारो, नुकसान ना हो, हर्म ना हो कोई, जैसे इसे बोलते है, lightning conductor, lightning conductor क्या होता है, building को protect करने के लिए एक metal होती है, metallic road, metallic road, metal की road हो सकती है, मनलो silver की हो सकती है, aluminum की हो यह लोहे की हो सकती है तामे की हो सकती है कोई भी जो electricity को क्या है मतलब वो good conductor हो और जब इसमे बिजली गिरे तो यह इसे नीचे अर्थिंग कर देते हैं अर्थ में नीचे दवा देते हैं जब भी बिजली गिरेगी वो अर्थ में चला जाएगा चार्ज building को कोई नुकसान नह टालर building होती है उनकी वाल पे एक बिल लगा देते हैं रोड लगा देते हैं जो नीचे ले जाता है चार्ज को जो जो नेगल चार्ज अ रहा है इस तरह से को बिल्डिंग पे किसी भी building पे देखना बड़ी बिल्डिंग पे इसस तरह का रगी होती है यह वायर दिखाई दे इसी को बोलते है अर्थिंग करना यह चार्ज जैसे हो पोसिटीव ली चार्ज है तो यहां जो नेक्टिव चार्ज है वो नीचे अर्थ पर आ जाएगा और बिल्डिंग को कोई नुकसान नहीं होता बिल्डिंग बच जाएगी कुछ इस तरह से अर्थिंग कर देते हैं देखो जगह जगह पर अर्थिंग क्लूई है यहां पर यह इस तरह से मेटलिक रोड लगा देते हैं यह इसको बोलते हैं अर्थिंग अब सबसे ज़्यादा कें देखा होगा नौर्थ इंडिया छलब नौर्थ अम्रीका और साओ अम्रीका आपको कंटरी दिखाई दे रहा हूगा वैंजोला यह वैंजोला में एक लेक मारकाबो नाम की मारकाबो यहां पे गरते हैं बहुत ज़्यादे बिजली अब इसमें जो क्या है इस प्लेस में काटा कुम्बो ये काटा तुम्बो काटा तुम्बो रिवर है इस लेक में जील में आके गरती है मारा काईबो मारा काईबो लेक में जील में आके गरती है और यहाँ पे हर साल लगबग हर साल 260 स्टॉम डेज होते हैं मतलब 365 दिन में 260 दिन तो बिजली गिरती है, लाइटनिंग गिरती है, और अक्टूबर के महीने में तो हर एक मिनट में 28, हर एक मिनट में 28 लाइटनिंग यहां पर होती है, हर एक मिनट में 28 लाइटनिंग होती है, मतलब 28 बार बिजली गिरती है हर एक मिनट में, और इसी वज़े से इस फिनोमेना को beacon of maracaibo या everlasting storm अब climate change का क्या effect है lightning पे देखो climate change का क्या है आप सब को बता है climate change क्या हो रहा है global warming हो रही है global warming किसकी वज़े से greenhouse gas की वज़े से ये atmosphere में temperature को absorb कर लेती है और temperature अर्थ का बढ़ जाता है इसी को बोलते है global warming अर्थ का atmosphere का average temperature का increase होना अब इसकी वज़े से क्या होता जैसे 1 degree Celsius increase होता है temperature इसकी वज़े से कितना होता है 12% तक lightning के case बढ़ जाते हैं ऐसा California University ने बोला है California University USA में अमरिका की उनिवस्टी है उसने 2015 में एक report publish की उसने कहा अगर 1 degree Celsius temperature बढ़ता है तो 12% lightning के case ज़्यादा बढ़ती है और एक magazine है geophysical research letters नाम की magazine type है उसने मास 2021 में अपनी report में कहा कि Arctic region में जो Arctic region है यह वाला Arctic region है यह भाई सब आपका यहाँ पर Arctic region है इस में global warming की वज़े से temperature की increase होने की वज़े से climate change की वज़े से यहाँ पर incident lightning के बहुत ज़्यादा increase हो रहे है और अगर lightning के case देखें 2010 से 2020 के बीच में summer मन्त में गर्मी के महिने में 2010 में 18,000 case आते थे लगबग साल में 2010 में और 2020 में कितने case आए lightning के यह 1.5 लाग case आए है किसमें 2020 में और हमारा एक institute है पूने में Indian Institute of Tropical Management इसने कहा है कि climate crisis के case बहुत ज़्यादा बढ़ गए है यह lightning के case increase हो गए है जिनकी वज़े से climate crisis हो रहा है और यह किस वज़े से हो रहा है global warming की वज़े से global warming की वज़े से temperature बढ़ रहा है और ज़्यादा moisture यहाँ पे उपलफध हो रहा है land पे और उसकी वज़े से ज़्यादा केस lightning के बढ़ रहे है यह IATM जो पूने में इंस्टिटूट है यह वाला Indian Institute of Tropical Management यह इंडिया का जो फूल टाइम वर्क करता रहता है काम करता रहता है थंडर स्टॉम और लाइटनिंग पे थंडर स्टॉम मतलब बाजलों के गरजना और लाइटनिंग के गिरने पे इस पे रिसर्च करता रहता है अब इंडिया में lightning के केस कितने increase हो है थोड़ा यह और पढ़ लेते हैं फ्री लेक्चर खतम है, 18.5 million lightning strike के केस 2020 में और 2021 के बीच में देखे गए, मतलब 1 million में 10 लाक होता है, तो यह हो गए लगवग 1.1 करोड 85 लाक, मतलब 1.85 लाक हो गए, लगवग 1.85 लाक केस एक साल में देखने को मिले हैं, और यह किसने का है, यह lightning resilient India campaign है, इसने report में का, इसकी annual report आती है, इसने बोला है, और इसने lightning resilient इंडिया यह जो campaign है, यह अभियान है, यह joint initiative है, किसकी का है, एक तो है आपका यह CROPC, Climate Resilient Observing System Promotion Council, और एक हमारा इंडिया का जो national disaster management authority हो, वो, इंडिया का इंडिया metrological department है, और union ministry of earth science के अंदर आता ही है, और एक world vision इंडिया और UNICEF, यह United Nation की Space Legends Agency है, तो यह हैं जो, यह मिलके और कुछ और भी है, इनका मिलके एक यह अभियान है, campaign है, इसने बोला है, 2020-21 के बीच में इतने, एक करोड़ पिचासी लाग के case आएं इंडिया में, इस campaign का target यह है, कि यह 2022 तक कम से कम 1200 से कम death हो, बिजली के गिरने की वज़े से, तो lightning की वज़े से जितनी death होती है, उनको कम करना है, 1200 से कम, एक साल में, एक साल में कम से कम 1200 से कम death हो, क्योंकि यह case क्या है, कम से कम 2019 और 2020 में जो record किये गए थे, वो थे 13.8, और अभी कितने थे, 18.5 million, और 2019-20 में एक साल पहले का data 13.8 million, यानि कि 34% increase हो गए है, previous year से, पिछल इस लेक्षर में आपको समझ में आयात हो, तो अच्छा है,